आदाब बच्चों। बच्चों कैसे हो आप सब? बच्चों कल हमने अपने इंग्लिश लेसन में पढ़ा था Rain, जो एक पोइम थी जिसमें हमने पढ़ा कि जो Rain है, जो बारिश है, वो कैसे हर जगह गिरती है, चाहे खेत हो, चाहे पेड़ हो, चाहे अम्ब्रेला हो, छतरी हो, या चाहे समुद्र पे चलने वाला जहाज़ हो या समुद्र हो। तो जो ये Rain होती है वो हर जगह पड़ती है, हर जगह गिरती है, बारिश हर जगह पड़ती है, सब कुछ गीला गीला होता है, मौसम बहुत अच्छा हो जाता है, हमें Rain देखने में बहुत मज़ा आता है, है ना बच्चों? तो आज हम यहाँ पर कुछ हमें activities दी है, जैसे कि हम ये बात करेंगे let's talk, do you like to stay indoors और go outdoors on a rainy day, why? तो क्या आपको अंदर रहना पसंद है या बाहर जाना पसंद है जब बारिश हो रही हो, जिस दिन बारिश होती हो, और क्यों? जो भी आपको पसंद है वैसा क्यों पसंद है? जैसे कि हम कहेंगे do you like to stay indoors, तो भाई हमें तो, मैं तो समझती हूँ जब बारिश होती है तो देखना मुझे बहुत पसंद है। मैं अपनी बात कर रही हूँ, वैसे आपकी भी अपनी चॉइस होगी, आपकी भी अपने ख्याल होंगे, आपका भी अपनी मर्ज़ी होगी कि बारिश वाले दिन क्या आपको अच्छा लगता है। तो जैसे मुझे तो अच्छा लगता है कि मैं खिड़की पे बैठूँ तो और बारिश को देखती रहूँ, मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो मैं बाहर जाना मुझे इतना अच्छा नहीं लगता है क्योंकि सारा पानी से पानी पानी होता है तो सारा गीला हो जाता है, तो वो मुझे इतना ज़्यादा पसंद नहीं है। तो आपको क्या पसंद है? तो आप भी ये अपने से पूछ लेना, आपस में पूछ लेना कि भाई, या बात करना, या मेरे को व्हाट्सएप पे भी बोल सकते हो कि भाई हमें तो अंदर जाना पसंद है या बाहर जाना पसंद है। तो जैसे मैंने कहा मुझे अंदर बैठना पसंद है, मैं खिड़की में बैठ के बारिश को देखती हूँ लेकिन बाहर नहीं जाती हूँ। तो इसका रीज़न क्या है, क्योंकि भाई मुझे बाहर जाऊँगी तो बारिश से कपड़े गीले हो जाएंगे, मैं गीली हो जाऊँगी, नीचे भी सब कुछ गीला होता है, तो वो मुझे अच्छा नहीं लगता है, इसलिए मैं अंदर बैठना पसंद कर, करती हूँ। अब जैसे कुछ बच्चों को बाहर जाना पसंद होता है, बारिश में, बारिश में भीगना पसंद होता है, बारिश में खेलना पसंद होता है। भाई क्यों? क्योंकि उनको बारिश अच्छी लगती है, गीला होना, भीगना पसंद होता है उनको। पानी में जो पा, बारिश का पानी इकट्ठा होता है उसमें नाव चलाना पसंद होता है, ठीक है। तो बहुत सारे वो खेल कूद उसमें करते हैं। इसलिए कई लोग, कई बच्चे जो बारिश में बाहर जाना पसंद करते हैं, उनकी वजह यही होती है कि उनको भीगना और खेलना कूदना बारिश में अच्छा लगता है। और जिनको नहीं लगता है, वो अंदर बैठते हैं, है ना? तो ये अपनी अपनी मर्ज़ी है, अपनी अपनी मर्ज़ी पे ही ये डिपेंड निर्भर करता है, ठीक है? अच्छा अब है if you stay indoors what do you like to do अगर आप अंदर बैठे हैं तो आपको क्या करना पसंद है? फिर आप अंदर क्या करते हैं? तो भाई जैसे मैं अंदर बैठी होती हूँ, मुझे बाहर जाना पसंद नहीं होता है बारिश के दिन में तो मैं खिड़की के बैठ के बारिश को देखती हूँ, ठीक है? जब ये बारिश पड़ती है, जब ये पत्तों पे पड़ती है या हमारे छत पे टीन पे गिरती है, जब ये टप टप करके बारिश टीन पे गिरती है या किसी पत्ते पे गिरती है तो उस टाइम आप देखो, उस टाइम एक आवाज़ सी आती है, एक मधुर जैसे एक कोई गाना गा रहा हो, जैसे कोई म्यूज़िक बज रहा हो, संगीत बज रहा हो तो ऐसी सी आवाज़ आती है, टप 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 ऐसी आवाज़ आती है तो वो सुनना मुझे बहुत पसंद है। बहुत ही ज़्यादा पसंद है वो सुनना। और जब खिड़की पे बैठ के मैं बाहर बारिश देखती हूँ तो कई बार क्या होता है कि छत से कोई बूंद ना उसकी छींटें मुँह पे आ जाती हैं तो वो बहुत अच्छा लगता है है ना? तो जैसे ये सब मैं अंदर रहती हूँ तो ये सब चीज़ें मुझे बहुत अच्छी लगती है, बारिश की आवाज़ सुनना अच्छी लगती है, पत्थरों पे पड़ती है या पत्तों पे पड़ती है तो वो सब उस टाइम पे अच्छा लगता है तो इसलिए ये सब मुझे अच्छा लगता है, इसलिए मैं अंदर ही बैठती हूँ। तो चलिए अब है यहाँ पर अब लिखने वाला काम है, जैसे यहाँ पर ये फिल इन the blanks दिए हैं और हमें तीन ऑप्शंस ऊपर दिए हैं और तीन फिल इन the blanks दिए हैं। अब हमें खाली जगह पे सही जो ऑप्शन होगा, सही जो वर्ड होगा वो लिखना है। It's it is raining around all trees या अम्ब्रेला नहीं ऑल ऑल हो गया हर जगह। तो हम लिखेंगे ऑल ठीक है बच्चों? अच्छा people use umbrella in rain क्योंकि भीगते हैं, बाहर जाना होता है तो उस टाइम भीगने से बचने के लिए जब काम पे जाते हैं, स्कूल जाते हैं, ऑफ़िस जाते हैं तो क्या करते हैं या मार्केट जाते हैं तो क्या हम लेते हैं अम्ब्रेला, छाता, क्योंकि छाता हमें भीगने से बचाता है। तो हम क्या लिखेंगे? Umbrella um रे ला। Rain falls on field and बारिश कहाँ कहाँ पड़ती है? फ़ील्ड पे, खेतों में और ट्रीज पे। तो ये ट्रीज तो हम लिखेंगे ट्रीज ठीक है बच्चों?
अच्छा अब आ गया say and write two words that rhyme with the words given in each line. अब जैसे ये कैट बैट ये जो है, ये सारे राइमिंग वर्ड्स हैं, क्योंकि लास्ट की जो आवाज़ है इसमें वो मिलती है। जैसे कैट तो लास्ट में आता है एट बैट तो लास्ट में आता है एट कैट बैट हम लिखेंगे मैट मैट रैट ठीक है? मैट एट की आवाज़ आ गई एंड पे रैट तो एट की आवाज़ आ गई एंड पे। शिप जिप टिप और डिप। कैट होती है बिल्ली, बैट होता है बल्ला, जिसे हम बैट बॉल कहते हैं, क्रिकेट खेलते हैं, जिसे बैट बॉल को मारते हैं। मैट होती है चटाई, रैट होता है चूहा। शिप होता है समुद्री जहाज़। जिप होती है चेन जो पर्स में या इसमें बैग वगैरह में लगी होती है, उसको जिप कहते हैं। टिप होता है किसी भी, जैसे ये नोक है, पेंसिल की नोक है या किसी भी कोई नोक हो, उसके ऊपर नोक को टिप कहते हैं। डिप होता है किसी में डुबोना। ऑल, बॉल, ऑल होता है सब, बॉल होता है गेंद। कॉल, टॉल। कॉल होता है किसी को बुलाना, टॉल होता है लंबा। इल होता है बीमार होना, बिल होती है रसीद, वो जो हम कोई पेमेंट करते हैं तो जो कोई चीज़ें अगर दो चार चीज़ें खरीदी तो कितने में वो सारी आई वो सब लिखा होता है उस पर और वो हमें देते हैं कि भाई इतनी पेमेंट करनी है आपको, इतना आपका पूरा टोटल आ गया तो वो उसको बिल कहते हैं। ठीक है, जैसे दुकानों पे जाते हैं या किसी भी क्लॉथ की शॉप पे जाते हैं या दुकान पे जाते हैं, ग्रोसरी शॉप पे जाते हैं, घर का सामान लेते हैं या कपड़े वगैरह ख़रीदते हैं तो चार पांच चीज़ें या एक चीज़ भी अगर हमने ख़रीद के ख़रीदी हो तो वो या तो कंप्यूटर कंप्यूटर पे लिख के देता है या हमें हाथ से लिख कर देता है कि भाई ये, ये इतने ये सामान आपने लिया उसकी इतनी कीमत है, इतने पैसे आपको देने हैं, तो उसको बिल कहते हैं। आपने अमूमन अम्मी या अब्बू के साथ मार्केट गए हो, दुकान पे गए हो तो वहाँ पर आपने ये देखा होगा। चलो, इल, बिल, चिल, चिल होती है ठंड, किल, किल होता है मारना। ठीक है बच्चों, तो ये हो गया आज का, ये हमने activity की। अब मैं आपको एक और activity बताती हूँ। जैसे कि हमारे पहले पेज पे ही इस पे दिया है कि पेपर बोट बनाना। ठीक है, तो हम आज कागज़ से किश्ती बनाएंगे, तो वो मैं आपको दिखाती हूँ। ठीक है बच्चों।